हेलो नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है मेरे चैनल इलेक्रिक मीटर में आज मैं आपके लिए कुछ नई वीडियो लेकर आया हूँ जिसमें मैं एक स्विच से ये सोकेट भी और ये बल्ब भी ओपरेट करूँगा सबसे पहले हम यहां पर फेस का वाइर लेंगे जो कि हमारी मैंन लाइन आती है यह रड़ वायर में ओंगे मैं सुइच में जोइन करना होता हूँ देखिए फेस का गर्णाच हो गया है फेस को एक पर में side में रख देता हूं अब यह जो हमारा एक छोटा सा wire लेना है ताकि इस point से इस point को join कर सके यहां से हमारा face socket में जा सके तो इसके लिए मैं यह छोटा सा wire use कर रहा हूं अब friends यहां पर bulb के भी connection साथ में हम join करेंगे क्यूंकि हमें one switch से यह socket भी on करना है और यह bulb भी on करना है तो इन दोनों को मैं join कर लूँगा अब इसके बाद मैं इसमें socket के एक point में join कर दोगा देखे friends हमारे यहां पर bulb का connection हो गया है face का हमारे यहां पर complete है अब मैं यहां पर यह main जो neutral आया है इसको join करूँगा और इसके साथ bulb के दूसरे वाले point जो है उसके साथ join करके मैं सेधा socket में directly neutral join कर दूँगा तो यहां पर मैं दोनों को एक साथ join कर देता हूं ताकि bulb के भी neutral join हो सके देखे friends हमारा यहां पर यह neutral का भी complete हो गया है face मैंने direct switch में दिया है यहां से switch में जाते ही जैसे हम switch on करेंगे तो यहां से socket में भी face direct जाएगा और bulb में भी direct जाएगा और neutral मैंने direct join कर दिया है अब friends यहां पर connection हमारा लगबर complete है और जिसके घर में earth का भी connection किया गया हो तो आप यह जो उपर वाले point socket में बचा हुआ है इसे में यह हरा wire earth का भी join कर सकते है अब friends हमारे यहां पर यह circuit complete है मैं आपको test करके दिखा देता हूँ देखिए friends मैंने यहां पर यह main line on कर दी है जैसे मैं switch on करता हूँ तो हमारा bulb on हो जाता है और यहां पर मैं test के लिए एक और bubble लेके आया हूँ इसे भी हम चला के देख लेते हैं साथ में देखिए friends यह भी हमारा glow कर रहा है तो connection हमारा complete है friends please मेरे channel को subscribe करिएगा और मेरे वीडियो को like करिएगा